तो फिर से एक बार आपका brilliant knowledge में स्वागत है, वेलकम है। तो आज की इस वीडियो में हम लोग जो है खनिज के विशेषता को देखेंगे। वीडियो यदि आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। आगे भी इस तरह के वीडियोस को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा लीजिएगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन क्या है पहले इसको समझते हैं। क्वेश्चन है khanijon ki vishestaओं का उल्लेख कीजिए, यानी खनिजों का क्या विशेषता होता है, उसमें क्या गुण होता है, खनिज के गुणों के बारे में हमें उत्तर में बताना है। तो आइए उत्तर को देखते हैं। यहाँ पे है khanijon ki vishestaएं निम्नलिखित है, मतलब खनिजों की क्या-क्या विशेषता है, क्या-क्या गुण है। आइए इसको पॉइंट वाइज नीचे देखते हैं। पहला गुण है खनिज, खनिज का वितरण असमान है। देखिए, ईश्वर ने धरती में खनिज का जो वितरण किया है, खनिज को जो विभाजन किया है, खनिज को जो बांटा है पूरे धरती पर, ये असमान है। असमान का मतलब समान नहीं है, मतलब किसी राज्य में खनिज अधिक है, किसी देश में खनिज अधिक है। कहने का मतलब है कि जमीन के, पृथ्वी के किसी क्षेत्र में आपको खनिज ज़्यादा मिलेगा और खनिज कहीं पे बहुत कम मिलता है। तो इसका जो वितरण है, इसका जो बांटा है धरती पर पूरा, तो इसका वितरण असमान है, कहीं ज़्यादा कहीं कम है। आगे बोला है दूसरा पॉइंट में, अच्छे गुण वाले खनिज बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है। देखिए, जिस खनिज का गुण ज़्यादा होता है, जो खनिज ज़्यादा अच्छा होता है, जो कीमती होता है, बहुमूल्य होता है, उसका मात्रा बहुत कम होता है। जैसे सोना बहुत गुण वाला खनिज है और ये काफ़ी महंगा भी है, इसलिए धरती पर इसका मात्रा बहुत ही कम है। वहीं यदि लोहा की बात करें तो लोहा में जो गुण है सोना से कम होता है, इसलिए लोहा में कम गुण है, ये कम कीमती है, तो ये पृथ्वी पर अधिक से अधिक मात्रा में पाया जाता है। आगे उसी चीज को यहाँ पे लिखा गया है कि कम गुण वाला खनिज अधिक पाया जाता है। स्पष्ट बात है, जिस खनिज का गुण कम होता है, यानी जो कीमती नहीं होता है, वैसे खनिज ज्यादा पाया जाता है। अभी लोहा का एग्जाम्पल आपको दिए। यहाँ पे देखिए चारों पॉइंट में, खनिज को एक बार प्रयोग करने के बाद पुनः उपयोग में नहीं लाया जा सकता। देखिए कुछ खनिज ऐसा है जैसे पेट्रोल, यदि पेट्रोल को आप एक बार प्रयोग कर लीजिएगा तो वो जल के समाप्त हो जाता है, दोबारा उसका प्रयोग आप नहीं कर सकते हैं।
अगला और अंतिम वाला पॉइंट में देखते हैं, उद्योग धंधे का आधार है। यानी खनिज जो है उद्योग धंधे मतलब कल कारखाने का आधार है। देखिए कल कारखाने को मशीनों द्वारा चलाया जाता है और ये मशीन किससे बनता है? लोहा से बनता है। तो लोहा क्या है? खनिज है। और इन मशीनों को चलाने के लिए कोयला चाहिए। अब कोयला भी क्या है? खनिज है। यानी खनिज ना हो, लोहा कोयला ना हो तो उद्योग धंधे चल पाएगा? नहीं चल पाएगा। यानी उद्योग धंधे का, कल कारखाने का आधार क्या है? खनिज है। तो यहाँ पे ये वीडियो समाप्त होता है। मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। धन्यवाद।